कि वेलकम टो माई ओरिजिनल एडिकेशन यूटुब चैनल आज मापनी इस वीडियो में के साथ रेलवे एंटी पीसी की के टेगरी वाइस एस रेलक्स टेशन अपनी इस वीडियो में शेयर करने वाले हो तो वीडियो शुरू से लेकर रहें तक पूरी देखेगा बिल्कुल इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल में नौलज़ देने वाली इसकेस करने वाली हूँ कि डिफ्रेंट केटिगरी वाइस आपकी एजर रिलैक्षेशन किस तरहसे कराई जाती है एंटी पीसी देवारा तो जोली वीडियो श्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो स्टार् पाई यहां पर आज मैं डिसक्स करने वाली हूं के काणिडेट्स कि तरह से कंड़ाई जाती हैं तो काफी चैंडिडेट्स को queries होती है कि उनकी age relaxation कितनी दी जाती है तो यहां पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि general category के जितने भी candidates आते हैं उनको कोई age relaxation नहीं मिलती है no relaxation यहां पर लिखा गया है आप कोई भी exam attempt करते हैं चाहे banking का SSE का या फिर NTPC railway का या फिर other जो government exams होते हैं आपकी general category के age relaxation बिलकुल नहीं रखी जाती है कोई age relaxation आपको नहीं दी जाती है आपकी age limit last जितनी टेग की जाती है उसके बाद आपकी age बढ़ जाती है तो आप exam attempt नहीं कर सकते हैं लेकिन other categories जो होती हैं उनकी age relaxation देने का मतलब यह होता है कि वो general category की age limit जहां पर end होती है जहां पर खतम होती है उसके तीन साल पास साल या फिर दस साल जितने other categories को मिलते हैं वो उन extra years में भी अपने exam को attempt कर सकते हैं यह होता है different category का age relaxation तो इस वीडियो में मैं आपको different different categories के candidates किस तरह से and कितनी age relaxation को attempt कर सकते हैं अपने exam ने यह मैं आपको बताना वाली हूँ तो general category के लिए candidates no relaxation है and OBC category के लिए 3 years का age relaxation एंटी पीसी द्वरा दिया गया है SC and ST category की बात कर ले थे हैं तो 5 years का age relaxation दिया गया है next यहां पर persons with disability जिसे PWD भी कहा गया है उसे 10 years का age relaxation दिया जाता है next बात कर लेते हैं person with disability PWD category में ही आते हैं लेकिन OBC में भी आते हैं तो उन्हें 13 years का age relaxation दिया जाता है next बात कर लेते हैं यहां पर persons with disability PWD category में ही आते हैं लेकिन SC and ST category में बाते हैं तो उन्हें 15 years का age relaxation दिया जाता है नेक्स्ट यहां पर बात कर लेते हैं विडोस जिनका जो विद्वा औरती होती है उनका डाइवोस्ट हो चुका होता है या फिर विद्वा होती है तो यहां पर दोनों कैटेगरी की वुमेंस के लिए लिखा गया है widows and divorced women and women judicially separated but not remarried UR category में जो आती हैं जिन्होंने दुबारा शादी नहीं की है वो भी अपने exam को attempt कर सकती है और उनको 3 years का is relaxation and TPC द्वारा दिया गया है next बात कर लेते हैं widows, divorced women and women judicially separated but not remarried OBC category में जो आती हैं उनको 5 years का is relaxation दिया गया है यानि कि यहाँ पर different categories आप देख सकते हैं आपने अपनी category यहाँ पर देख सकते हैं जो आपने अपनी category यहाँ पर देख सकते हैं candidates and next यहाँ पर बात की जा रही है widows की divorced women and women judicially separated but not remarried वो SC and ST category में आती हैं तो उनको 8 years का is relaxation दिया जाते हैं नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर serving group C and former group D railway staff casual labor and substitute UR category में जितने आते हैं उनको 8 years का is relaxation दिया जाते हैं तो यहाँ पर आप किसी भी category से belong करते हैं कोई issue ने बस इतना आपको जाना बहुत जादा जरूरी है कि आप किस category से belong करते हैं and आपकी category wise is relaxation यानि कि आपको कितने साल की छूट दी जाती है exam attempt करने की यह जाना बहुत जादा जरूरी होता है ताकि आप अपने years के according हर साल exam attempt कर सकते हैं आपको यह अच्छी golden opportunity मिलती है next यहाँ पर mention कियागे serving group C and former group D railway staff casual labor and substitute जो OBC category में आते हैं उनको 11 years का is relaxation दिया जाता है next बात कर लेते हैं serving group C and former group D railway staff casual labor and substitute जो SC and ST के डिगरी में आते हैं उनको 13 years का is relaxation दिया जाता है next बात कर लेते हैं यहाँ पर working in currency administrative offices such as railway, canteens, cooperative, societies and institute में जितने भी काम करते हैं उनका relaxation यहाँ पर mention किया कि relaxation up to length of service and rendered subject to a maximum relaxation of up to 5 years यानि कि जो भी पहले canteens में, government canteens में या फे societies and institute में काम कर चुके हैं वो NTPC में दुबारा जाना चाहते हैं तो उनकी length के according ही उनको 5 years का is relaxation दिया जागा तो उनको 5 years का is relaxation यहाँ पर mention किया गया है तो यह थी different different category के candidates होते हैं and उनको different different years का is relaxation उनकी category के according ही दिया जाता है NTPC द्वारा तो आज मैंने इस वीडियो में full detail में share किया है कि NTPC के age relaxation किस तरह से आपको दिया जाता है या फिक किस तरह से NTPC आपकी age relaxation को conduct करती है निधारत करती है तो मेरे चैनल पर काफी तरह की age relaxation या भी different different तरह के exams की age relaxation mention है मैंने SC, SSC के exams की, bank के exams की भी MTS की exams की भी CISL के exams की भी different different age relaxation mention की है अगर आप इन में से कोई भी exam attempt करना चाहते है तो उसकी age relaxation की knowledge को लेना चाहते है तो मेरे चैनल पर विजिट कीजिए वहां पर age relaxation, selection process and salary से related काफी सारी videos upload हैं different different exam से related वो भी check out कीजिए आपके लिए बहुत ज़्यादा important होने वाली है इस वीडियो से related अगर आपकी कोई category wise query है तो आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं मैं आपके आपको reply करने की पूल कोशिश करूंगी तो इस वीडियो को भी से like and share ज़रूर कीजिएगा और तो मिलते हैं नेक्स यूसफुल वीडियो में तब तक लिए thank you have a nice day bye bye